दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ने 30 परसेंट टैक्स और 1 परसेंट TDS की बात करी थी। अब जो 1 परसेंट TDS है वो 1 जुलाई से एप्लीकेबल होगा और उसके लिए कुछ क्लैरिफिकेशंस रिलीज़ करी हैं Income Tax India डिपार्टमेंट ने। यहाँ पे कल ट्वीट आप देख सकते हैं, CBDT circular number 13 2022 dated 22 June 2022। तो टैक्स को रिलेटेड कुछ और भी वीडियोस हैं जो चैनल पर मैंने कवर किए हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस टाइप की न्यूज़ से आप अपडेटेड रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज का जो वीडियो है स्पेसिफिकली हम इस सर्कुलर के बारे में बात करेंगे। एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट है नोट करने वाली ये है कि ये जो सर्कुलर है स्पेसिफिकली टारगेट कर रहा है एक्सचेंजेस को, यानी कि एक्सचेंजेस कैसे TDS को मैनेज करेंगी उसके लिए गाइडलाइंस इशू करी गई हैं। कुछ डिफ़िकल्टीज थी जो एक्सचेंजेस को आ रही थी, उनको यहाँ पे क्लैरिफाई किया गया है कि कैसे उनको आयरन आउट किया जाए। जो ओरिजिनल सेक्शन 194 एस है फॉर इनकम टैक्स एक्ट, ये एज इट इज़ रहेगा और स्पेसिफिकली जो लोग P to P buying selling करते हैं उनके लिए 194 एस ही एप्लीकेबल रहेगा और इसके हिसाब से ही आपको अपने टैक्सेस जो हैं वो मैनेज करने पड़ेंगे। अब प्राइमरीली जो TDS की डिडक्शन है वो दो तरीके से है। एक तो अगर आप आईएनआर में ख़रीद रहे हैं क्रिप्टो को तो जो ओनस है, जो टैक्स पे करेगा, TDS पे करेगा, वो बायर करता है। बट अगर आप क्रिप्टो टू क्रिप्टो एक्सचेंज कर रहे हैं तो उस केस में दोनों TDS पे करेंगे। तो पी टू पी केसेस में यानी कि डायरेक्ट बाइंग सेलिंग में इस हिसाब से ही चीज़ें चलती रहेंगी। अब एक्सचेंजेस के लिए यहाँ पे क्या गाइडलाइन है, अगर आप एक्सचेंजेस के थ्रू क्रिप्टो बाय कर रहे हैं तो आपको कोई भी TDS पे नहीं करना पड़ेगा। अगर आप आईएनआर में बाय कर रहे हैं तो कोई भी TDS आपका नहीं लगेगा। जो TDS पे करेगी वो एक्सचेंज पे करेगी। और एक्सचेंजेस के केसेस में ये डिसीजन लिया गया है चीज़ों को सिंप्लीफाई करने के लिए, क्योंकि अगर आप एक्सचेंज से ट्रेड करते हैं तो ये डिसाइफर करना मुश्किल है कि एक्चुअली में जो एसेट है वो एक्सचेंज आपको सेल कर रहा है या फिर कोई और कस्टमर है एक्सचेंज का जिसके थ्रू यहाँ पे सेल हो रहा है। इसलिए सिंप्लीफाई करने के लिए यहाँ पे चीज़ों को कोई भी अगर आप बाय करते हैं क्रिप्टो एक्सचेंज से जाके आईएनआर में तो आपको कुछ भी वहाँ पे TDS नहीं देना पड़ेगा। तो क्वेश्चन वन जो है गाइडलाइंस का वो इसी चीज़ को आंसर कर रहा है कि आईएनआर और क्रिप्टो के पेयर के अंदर आपको TDS नहीं देना है। हालांकि अगर दूसरा केस बनता है, अगर आप एक क्रिप्टो के बदले दूसरी क्रिप्टो एक्सचेंज कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए बिटकॉइन और इथेरियम को आप एक दूसरे में ट्रांसफ़र कर रहे हैं, स्वैप कर रहे हैं, तो उस केसेस में दोनों साइड्स को 1% TDS लगेगा, यानी कि जो बीटीसी रिसीव करेगा, जो इथेरियम रिसीव करेगा, दोनों को 1% TDS वहाँ पे डिडक्ट होगा। और ये जो प्रोसेस होगा ये एक्सचेंज ही एग्जीक्यूट करेगी, एक्सचेंज ही इसको डिडक्ट करेगी और अल्टीमेटली एक्सचेंज की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ यहाँ पे TDS शेयर करने की। तो क्वेश्चन टू इस चीज़ को आंसर करता है कि बाइंग सेलिंग दोनों पर अगर एक क्रिप्टो से दूसरी क्रिप्टो में चेंजेस हो रहे हैं, स्वैप हो रहे हैं, तो दोनों पे वन परसेंट यहाँ पे टैक्स लगेगा। इन्होंने यहाँ पे एग्जाम्पल्स के साथ भी एक्सप्लेन किया हुआ है, हालांकि यहाँ पे कुछ टाइपोज हैं, कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, जैसे यहाँ पे बीटीसी का सी गायब है, बट नेवरदलेस काफ़ी क्लैरिटी के साथ समझाया है कि कौन कैसे टैक्स पे करेगा। क्वेश्चन थ्री सिंपली इस चीज़ को आंसर कर रहा है कि एक बार अगर आपने TDS डिटेक्ट कर लिया है तो उसके ऊपर और कोई टैक्स यहाँ पर नहीं लगेगा, जो 194 क्यू में यहाँ पे एक्ट के मेंशनड है। जो टैक्स लगेगा वो नेट वैल्यू पे लगेगा, यानी कि एक्सक्लूडिंग जीएसटी या फिर कोई और कोई चार्जेस को एक्सक्लूड करके उसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। क्वेश्चन फाइव यहाँ पे सिंपली केटर करता है, अगर आप पेमेंट पेमेंट गेटवेज के थ्रू कर रहे हैं तो क्या पेमेंट गेटवे भी आपके ऊपर टैक्स यहाँ पे लगा सकता है, क्या वहाँ पे डुअल टैक्स लग सकता है। तो यहाँ पे क्लैरिफिकेशन है कि पेमेंट गेटवे को ये चीज़ इंप्लीमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर टैक्स सिर्फ एक्सचेंज ही करेगा, यहाँ पे पेमेंट गेटवे उसको इम्प्लीमेंट नहीं करेगा। क्वेश्चन सिक्स फाइनली बात कर रहे हैं यहाँ पे लिमिट्स के बारे में, जहाँ पे मेंशन्ड है कि पचास हज़ार रुपये से की ज़्यादा की अगर आपकी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर तो उसके ऊपर यहाँ पे टैक्स एप्लीकेबल है, और दूसरे केसेस में यहाँ पे दस हज़ार की लिमिट है, तो उसके ऊपर यहाँ पे कुछ क्लैरिफिकेशंस हैं। जो फाइनेंशियल ईयर है वो फर्स्ट अप्रैल से ही स्टार्ट किया है, हालांकि जो TDS इम्प्लीमेंटेशन है वो फ़र्स्ट जुलाई से हो रही है, बट कंपटीशन पर्पसेस से फाइनेंशियल ईयर पूरा का पूरा लिया जाएगा, यानी कि जो पचास हज़ार रुपये का आपका ईयरली थ्रेशोल्ड है वो फर्स्ट अप्रैल 2022 से ही काउंट होगा। तो दोस्तों लाइक इट और नॉट, TDS तो यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर जो भी गाइडलाइंस हैं वो स्पेसिफिकली एक्सचेंजेस के लिए हैं, तो एक्सचेंजेस की पूरी पूरी यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी TDS डिडक्ट करने की। बट यहाँ पे ये कुछ क्लैरिफिकेशन नहीं है कि ये सिर्फ इंडियन एक्सचेंजेस पर ही एप्लीकेबल हो रहा है या फिर डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर या फिर इंटरनेशनल एक्सचेंजेस पर ये कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, इसके ऊपर कोई यहाँ पे क्लैरिफिकेशन नहीं है। इंटरनेशनल एक्सचेंजेस इस पे कैसे डील करेंगे इंडिया में अगर ऑपरेट कर रही हैं, या फिर अगर आप डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं तो उसके ऊपर कैसे टैक्स कैलकुलेट होगा, वो कैसे होगा, वो मोस्ट लाइकली आप लोगों को खुद ही उसको हैंडल करना पड़ेगा, उसका खुद ही आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर आपको प्रॉपर तरीके से टैक्स फाइलिंग करनी है तो। तो दोस्तों ये था आज का क्विक वीडियो। अब आप लोगों की क्या राय है नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ मिस किया है या और कोई क्लैरिफिकेशन है तो वो भी आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।